तो जहीं नमस्कार साथियों मैं मुकेसर आप सभी का स्वागत करते इस्टेंड आज की स्क्लास में इस्टेंड अगर आप सभी भी रेल्वी आर्पीफ कॉस्टेबल 2024 एकजाम की त्यारी कर तो यह कीन माने इस्टेंड आज की कलास सर्ब सभी के लिए काफी इंपोडेड होने वाला है कि कि आउसी की रिल्वी आरपी परिछा में बार बार पूछे जाने वाले प्रस्णों का संग्र आज कि इस क्लास के अंदर लिया गया तो आप सभी से की रिकेष्टी के आप लोग इस क्लास को इंट तक जोड़ देखेगा तो चले इस टेंड आज की इस class को अस्टार्ट करते हैं तो जैसा की इस टेंड आप लोग देख पारे कि सारे प्रस्णाव सभी के लिए काफी imported and exam oriented लिया गया है तो आप सभी से एकी request है कि आप लोग इस class को इन तक देखेगा क्योंकि सारे प्रस्णाव सभी के लिए selected लिये गये हैं तो चले इस टेंड आज की इस class को start करते हैं आप सभी के पहले प्रस्णे के साथ क्या आप सभी का पहला प्रस्णे क्या पूछा जा रहा है पहला प्रशन करति हीराकुंड बांद किस राज्य में इस्तित है तो राइटें सो राज़ रहेगा, आप सभी का ऊरिसां में इस्तित हो जाएगा और आजकी सिस्टेन्ट आप सभी के लिए 100 प्लस MC की कोशन लिए गया है और वो भी आप सभी के कि आज की स्क्लास में वाल लाइनर कोशन लिया गया और आप सभी की वाल लाइनर कोशन करने का बेनफीट ये मिलने वाला है कि आप लोग कम से कम समय में अधिक सदी कोशन को कबरप कर पाएंगे ठीक है न जो कि सारे प्रशनाव सभी के 100 प्रशन जौब सभी के सिर्फ 15 से 10 स 15 मिनट में मैं कबर अब करवा दूँगा ठीक है न अगला प्रशन आप सभी का कि सौतंतर भारत कि पहले गवणन जनर्र कोन थी है तो सोतंतर भारत के पहले गवणन जनर्र के बात किया जाए तो सी राजगोपाल चारी हो जाएंगे अगला प्रशने की टेलिफोन का विष करते हैं सभी का अगला प्रशन है कि महत्मा गांधी ने साबर मती आश्रम के अस्थापना कब की थी जो महत्मा गांधी ने साबर मती आश्रम के अपना कaju किया था तो राइट एंसरो जेगाव सभी का 1916 में सभरमती आश्रम के स्थापना किया गया था अगला प्रसने की चोरी %कांड कब और कहां हुआ था तो चोरा चोरी फॉरिकांड की बात करें सभी का अगला प्रश्ण है कि मोपला आंदोलन कब और कहा हुआ था तो मोपला आंदोलन की बात करते तो राइट एंसर अजग आउस सभी का 1921 माला बार केरल में हुआ था और इस सारे प्रश्ण इस्टेंट आप सभी के लिए एक्जाम ओरियेंटे लिया गया ठीक और आप स तो सोराज दल के अस्थापना के बात करते तो मोती लाल नहरू और चितरंजन दास आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रस्णे की लखनव समझोता कब और किसके मध्य हुआ था लखनव समझोता के बात करते हैं तो ये दिसंबर 1916 में कांगरेस और मुश्लिम के बीच मुश्लिम लिंक के बीच ये समझोता किया गया था ठीके ना अगला प्रस्णे की भारती राष्टी कांगरेस की प्रथम महिला अध्यक्च कौन थी तो भारती राष्टी कांगरेस की प्रथम महिला अध्यक्च के बात करते हैं तो सरुजनी नाइडू आप सभी का राइट एंसर हो जाएंगी चलिए अगले प्रस्णे को बात करते हैं कि इसका अंत कब हुआ था ठीन सुरूत तो 12 मार्च 1934 को हुआ था लेकिन इसका इंड पॉइंट क्या था आप लोग कमेंट बॉक्स में जुरूर बतेएगा अगला प्रस्ने की जन्तू बिज्ञान का जनक किसे काते हैं तो जन्तू बिज्ञान के जनक के बात के तो को कहा जाता है अगला प्रस्णी आगरा का किल्म किष्ने बनवाया था तो अकबर आप सभी का राइट्अ सर हुच जाएगा अगला प्रस्ने की 200 पारेवरण दिवस को मना जाता है तो 200 पारेवरण दिवस के बात करते इस टेंट तो आप सभी के 5 जुन को मना जाता है और आप सभी के RPAP exam में बात करें RPAP exam में आप सभी के day और theme से एक प्रशने करंटली जरूर आपसी की इग्जामें पूछा जाएगा ठीके रहा अगला प्रशने की चमपारण सत्यागरा कब हुआ था तो चमपारण सत्यागरा के बात करते तो नव 19 अप्रेल 1917 को चमपारण सत्यागरा हुआ था चलिए अगले प्रशने को और बात करते आप सभी का अगला प्रशने की राष्ट पती किसकी सलाह पर लोग सभा को उनकी ओधी के समाप्ती से पहले भंग कर सकता है तो प्रधान मंत्री आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा ठीके ना अगला प्रशने की साची का स्तूप किसने बनवाया था यह भी कॉशन काफी पुलेडे एक्जाम ओरियंटेड बात किया जैतू तो साची के स्तूप के बात करें तो सम्राथ असोक के द्वारा बनवाया गया था प्रशेण लेए असरे।कर बात करते हैं कि प्रसीद चीनी यात्री, फाहियान ने भारत की यत्रा किसके सासनंकाल में की थी, किया था तो फायान के बात करें तो चंदरगूप्त दृतिये के सासनकाल में फायान जो था भारत यातरा को संपन किया था ठीक है न अगला प्रशने रतौंधी रोग किस बीटामिन की कमी से होती है तो रतौंधी रोग की बात करें तो आप सभी की बीटामिन A की कमी से होता है बीटामिन B1 की कमी से बेरी-बेरी होता है ठीके आप सभी की बात करें आप सभी के गलगट रोग होता है ठीके न चलिए अगले प अंग्जाम में एक प्रश्न 100% पूछेगा कि कौन से राजज्जी कैया कौन सन्यूरत है यहां प्र पूछा गया कि पोंगल किसे राजजी का तिवहार है गपसीर मात्मा गांधि के मात्मा गन्धि की रोड से ठीक है न इसका नाम था नाथू राम जो की मातमा गांदी को गोली मारा था ठीक है न अगला प्रस्थ ने की गदर पाठी के स्थपना कौब और कहां होई थी तो गदर पाठी के स्थपना के बात करते हैं नौंबर 1913 सेन फ्रांसिसको अमेरिका में इसके स्थपना किया गया था गदर पाठी के स्थपना चली अगले प्रस्थ ने को बात करते हैं उससे पले आप सभी से एक छोटा से रिकेस्टी कि अभी तक आपसे में चलो को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लिस चलो को सब्सक् चलो किसे बढनी थी अगदर पार्टी की स्थपना किसके निर्तित्यों में किया गया था देख रेक्ष में किया गया था तो लाल हरदेयाल आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रस्थ की गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष कौन बने तो गदर पार्टी के पहले अध्यक्ष के बात करते तो सोहन सी भक खाना हो जाएंगे अगला प्रशन मात्मा गांधी को कैंसर ए हिंदी की उपादी किसने नवाजा गया से कब नवाजा गया तो 1915 में से नवाजा गया था चली अगले प्रशने को बात करते हैं सभी का अगला प्रशन है किस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम दल और गरम दल में एकता हो गई किस अधिवेशन में कांग्रेस के नरम और गरम दल में एकता हो गई तो लखनव अधिवेशन में ऐसा संभव हुआ था ठीक है ना अगला प्रस्ण है कि मुस्लिम लिग और कांग्रेस ने मिलकर किस अधिवेशन में एक सन्यूक्त समीती का आस्थपना किया तो राइट एंसर हो जाएगा उसी का लखनव अधिवेशन आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा चली अगले प्रस्ण को और बात करते इस्टेंट आप सभी का अगला प्रस्ण है कि राष्ट पती की सपत कौन दिलवाता है इंडिया में तो राष्ट पती के सपत के बात के भारती सम्मिधान के किस अनुछिद में राष्टी अपत्काल के लिए प्रोधान है तो अनुछिद 352 आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रशने की उच्छ सदन राज्जी सभा के कितने सदर्शें भारत के राष्ट पती द्वारा मनोनित किये जा सकता है अगले प्रशने को बात करते हैं सभी का अगला प्रशन है कि भारत का लगू सम्मिधान की संसोधन के रूप में भी जाना जाता है तो राइट एंसर अगला प्रशने की जम्मू और कश्मिर राज्य बिधान सभा का कारेकाल है छे वर्श अखिल भारतिय सेवाओं के लिए निक्तिया किसके द्वारा की जाती है तो राष्ट पती के द्वारा किया जाता है चली अगले प्रशने को बात करते हैं सार्दा अधिनियम सम्मंदी थे तो बाल बिवा से नीती आवक्याद्यक्ष परधान मंत्री किस ग्राव को बौना ग्रा के नाम से जाना जाता है तो प्लूटो कौवसी के बौने ग्रा के नाम से जाना जाता है अगले प्रशने भारती सम्मिधान में कितने मौलिक अधिकारों का उलेख किया गया है तो छे किया गया है ठीके ना चली अगले प्रशने को बात करते हैं सभी का अगला प्रशने कि किस अनुच्छेद को निलंबित नहीं किया जा सकता है अपतकाल के दौरान भी तो ये अनुछित 20 और 21 को निलंबित नहीं किया जा सकता है वो चाहे अपतकाल हो या चाहे कुछ भी हो अगला प्रस्ने भारत का पहला वैसराय कौन था तो भारत की पहले वैसराय के बात करते तो लाड कैनिंग आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रस्ने वाइस बनने के लिए निन्तम आयो कितनी होनी चाहिए भारत के राष्ट पती ऐने थर्टी फाइप ये चोना चाहिए चली अगले प्रशने को बात करते हैं नीती आयोग का गठन किसके अस्थान पर किया गया है निमलेकी संस्था यायोजना आयोग हो जाएगा भारत में रिट कितने प्रकार की होती है समिधान तो 5 प्रकार के भारतिय समिधान में कितने मौली कर्तवियों का उले किया गया है तो 11 किया गया है चली अगले प्रस्ण को बात करते हैं अगला प्रस्ण आप सभी का ध्यान दिज्येगा करें कि भारतिय समिधान के में के चुनाव की पदिती राष्ट पती को किस देश से लिया गया है तो आ बनाये गया है तो सरदार श्रोवर बांध के बात करते इस्टेंड आस्वी के नर्मदा नदी पर बनाये गया है अगला प्रस्णिक के ऊच दाब छेतर से भूमद्य सागर की और चलने वाली पौने होती है तो वेवपारिक पौने होती है तो ट्रेड वाइंड हो जाएगा च पौने मुंख हो जाएगा अगला प्रस्ण अजान परत इस्थी थे तो सम ताप मंडल में हो जाएगा अगला प्रस्णिकल के नीकट तम दूरी पर गर्रbrar है तो सुक्र हो चली अगले प्राश्नक और बात करते करा है मकर सक्रांति के समय करक रेखा पर दो पहर के सूरे का उन्तान्स होती है तो 66.50 हो जायगा अगला प्रस्ने वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मिर्तु से ग्रसित होते हैं क्या कालाती है तो चंदर सेखर शिमास कालाता है चली अगले प्रशने को बात करते हैं कि मरुष्थलिये पौदे की जड़े किस कारण से लंबी हो जाती है तो जड़े पानी की तलास में लंबी हो जाते है नि क्या करते है मरोस्दली पौधे की जड़े होती है ओगला प्रेशना की मरुस्थली यह तो हो गया अगला प्रशन नागर जुन सागर परिजना भारत की किस राज़े में है तो आंदर प्रदेश में सवाना घास के मैदान कहा परे तो अफ्रिका में हो जाएगा अगला प्रशन आपसी का कि किस तीथी को सूर्य मकर रेखा पर होता है जिसके दर्छिटम गोलार्थ में सबसे बड़ा दीन तथा ओतरी गोलार्थ में सबसे बड़ी रात होती है तो 22 दिसंबर आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रशने तंबाकू का सारधिक उतपादन भारत के किस राज़ी में होता है तो आंदर प्रदेश आप सभी का राइट एंसर हो जाएगा बात के कितना पर तिसत भाग प्रवती है तो आप शी सेंथे आगे उन प्रशने क्या है आगे का राय कियासी का कि 200 में सबसे अधिक उचाई पर इस्थित उस जो अलमूखी का नाम क्या है जिसकी उचाई 6960 मीटर है तो अंकों का गुआ ठीके न चली अगला प्रस्ने की ग्रिन लेंड तथा अमेरिका के मध्य बहने वाली थंडी जलधरा को क्या कहते हैं तो हमेरिय के आज और प्रसमें गाना भग्रीया तथा सक रिया लोक निरित कि राज्य की प्रमुक हम निरिति तो राज्य स्थान को होज जाएगा अगला परसमें लेंड маш ग्ट successful वाली मित्र होज जाएगा तो आज की क्लास को इस्टेंड एही तक इन करते आप सभी को क्लास के ऐसा लगा कॉमेंट बोक्स में जुरू बतीएगा अगर आप सभी क्लास अच्छा लगे तो प्ले चलंग को सब्सक्राइब कर साथ बेल आगन को प्रेस कर दीजेगा ताके सा मोश्ट इम्पूडे क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहें तो मिलते नेक्स्ट क्लास में स्टेंड ठांक्स रचिंग माई क्लास